संसार का प्रेम तीन चीज़ों पर टिका हुआ होता है कौन से वो तीन चीज़े है संदर्य, गुण और लाब संसार का प्रेम इन तीन पर टिका होता है या तो वो संदर्य को देख करके टिकता है या तो गुणों को देख करके टिकता है या कहीं लाजाच लाब को देख करके टिकता है सुन्दर्य के वो पर से प्रेम होता है लेकिन स्वासे जब प्रेम होगा ना वहां सुन्दर्य की आवश्यक्ता है ना वहां गुणों की आवश्यक्ता है ना वहां किसी लोब लालच की आवश्यक्ता है श्योपुरान कहता है स्वासे जब तक आप नहीं जुड़ोगे अपने आप से जब तक प्रेम करना नहीं सिखोगे तब तक आप भटकते रहोगे तब तक आप ठोकरे खाते रहोगे यहां भटकते रहोगे तीनी दुनिया में तीनी कारण है प्रेम करने के या तो सुंदर्या है किसे के सुंदर्ता हमें भाग गई हम उसके हो गए या किसे का गुण हमको भाग गया हम उसके हो गए या जिससे हमें लगता कि समय लाब मिलेगा लालच है स्वार्थ है तो हमें उसे प्रेम होता है ये तीनों की वज़े से व्यक्टि प्रेम करता है और ये तीनों सिवाए दुख्य के और कुछ नहीं देते हैं दुनिया का प्रेम तब तक आपका है, जब तक वहाँ पर स्वार्त है, और जिस दिन दुनिया का स्वार्त समाफत हो जाएगा, वहाँ पर कोई भी प्रेम नहीं है, और जान रखना ये सब के साथ लागू है, ऐसा कोई नहीं कोई सोचे के नहीं हमारे साथ लागू नहीं है, ये सब के साथ लागूए है पति-पत्नी का प्रेम बहुत अखंड माना जाता है उसका एक बहुत दुखद एक चित्र सामने आया सत्य घटना है यह हमारे वरंदाबन में एक स्वामी जी रहते हैं बहुत प्रसिद्ध स्वामी जी है वो उन्होंने अपने बच्पन की घटना सुनाई जब वो घर में रहते थे छोटे थे अपनी बहन की सुत्राल गए यह सत्य घटना में आपको सुना रहा हूं अपनी बहन की सुत्राल गए हूँ तो उनके जो जीजा थे वो अपनी बड़ी बहन किया उनको लेकर के गए वहाँ पर जाकर के उन्होंने जो देखा उन्होंने वरणन किया उस बात का कि वहाँ पर जाकर के उन्होंने जो दिश्च देखा उसको देख करके उनको बहुत दुख हुआ क्या द्रिश्ट देखा उन्होंने वहां का जो उस उनके जीजा का जो पहनोई धा उनका जो जीजा था जीजा का कि उसको लगवा लगा हुआ था जार पाई पर लेटा हुआ था वो असमर्थ था है और ये चोटे से बालागं जब मिलने के लिए माँ पर गए तो उसके आखों में जरजर आंसु बह रहे थे और उसने उनसे कहा कि यह जो कुछ तुम देख रहे हो ना घर दुकान मकान यह सब बैभव यह मैंने परिश्रम करके सब जोड़ा लेकिन आज पांच साल से मुझे लगवा लग गिया है तो मैं असमर्द हो करके खटिया पर लेटा हूँ विस्तर पर लेटा हूँ एक वरस तक तो मेरी पत्नी ने मेरी सेवा की लेकिन जब इसने देखा कि मैं अब ठीक होने वाला नहीं हूँ तो अभी मेरी यह सेवा नहीं करती है कभी-कभी मुझे मारती भी है और मेरे सामने परपुरसों से हसस की बात करती रहती है। मैं देखता रहता हूं और मेरे आखों में आशों किला और कुछ नहीं कर पाता हूं। इसका नाम संसार का प्रेम है। बहुत कटु सत्य है ये। सुनने में साथ आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा। लेकिन ये कटु सत्य है संसार का प्रेम सिवाय स्वार्थ के और कुछ भी नहीं है। लेकिन अपना प्रेम जब आप अपने से प्रेम करते हो। अपने से प्रेम का मतलब आत्मा से प्रेम परमात्मा से प्रेम वहां कोई स्वार्थ नहीं है। स्च्चा प्रेम क्या है संसार का प्रेम सच्चा प्रेम नहीं है सच्चा प्रेम तो पिरमात्म oblige अ mostrar प्राइटा कोई औलग सब कोई ओर जिए प्रेम से प्रमात्म मिलता हो वास्ता मेंального प्रेम है, संसार में तो प्रेम का ढौंग है, संसार में तो प्रेम का थोड़ा सा रूप है, अखली प्रेम तो वो प्रमात्मा का प्रेम है, जिस प्रेम से प्रमात्मा मिलता है, और वहां उस प्रेम में न कोई मांग है, न कोई गुण है, न कोई इच्छा है, सच्चा भगवद भक्त जब परमात्मा से प्रेम करता है वाँ कोई मांग नहीं होती है वाँ कोई चाह नहीं होती है वाँ कोई इच्छा नहीं होती है वाँ न कहीं जाना होता है न कहीं आना होता है न कुछ छोड़ना होता है न कुछ मिलना होता है स्री देवर्ट सिनारद ने लिखा था भक्ति सूत्र में गुण रहीतम कामना रहीतम प्रतिक्षणम वर्दमानम जब आप परमात्मा से प्रेम करते तो दीरे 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 के वो प्रेम बढ़ता रहता है का संसार का प्रेम दीरी दीरे कम हुता है आप सबका अनुबाव है जब पहली बार आप से व्यक्ति मिलता है यह परेम बहुत बड़ा हुता है लेकिन जो यह समय बीतता चला जाता है परेम कम होता चला जाता कि recognized लेकिन भगवद भक्त का प्रेम प्रारम मुद्रिम्स से लिकर के और जीवन के आखरी दिन तक वो प्रेम दीरे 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 बढ़ता चला जाता है कम नहीं होता है इसको कहते हैं प्रम प्रेम इसको कहते हैं सचा